हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Aristotle's Biology में। और गाइस जैसे कि आप देख पा रहे हैं आज के practice set है वायरस के लिए। तो गाइस जो ये questions लिए गए हैं वो आपकी काफ़ी trusted books से लिए गए हैं और ये questions आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। जैसे कि आप थंबनेल में देख ही पा रहे हैं कि जो ये वायरस का practice set है वो किसके लिए आपके हेल्पफुल रहेगा, tgt, pgt, GIC, KVC etcetera के लिए आपका काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं अपनी आज की इस वीडियो को। तो गाइस ये रहा आपके लिए पहला क्वेश्चन, जो आपका क्वेश्चन है फर्स्ट, और ये क्वेश्चन है आपका a virus is made up of, जो विषाणु होता है वो किससे बना होता है। और ऑप्शन इसके लिए only protein, only DNA, RNA only, और लास्ट ऑप्शन है प्रोटीन एंड डीएनए और आरएनए। तो गाइस जो ये आपका क्वेश्चन है वो काफ़ी बार आया हुआ है और इसके बारे में अगर हम बात करें तो इसमें आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी। तो इसमें गाइस आपका जो क्वेश्चन का आंसर राइट है वो क्या है इसमें, डी, प्रोटीन एंड डीएनए और आरएनए। विषाणु की अगर हम बात करें लिविंग और नॉन लिविंग के बीच की कड़ी होती है। इसमें प्रोटीन खोल अवश्य पाया जाता है। इसी के साथ हेरिडिटरी मॉलिक्यूल के रूप में या तो डीएनए पाया जाएगा या आरएनए पाया जाता है। तो ये क्या है आपका वायरस। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ, ये है आपका second question, small pox is cause by, जो स्मॉल पॉक्स है वो किसकी वजह से होता है। और ऑप्शन है आपके वेरियोला, कोक्सिएला, एडीज और फ्रेंसिसेला। तो इसमें गाइस जो आपका ऑप्शन है राइट वो आपका है फर्स्ट, वेरियोला की वजह से क्या हो जाता है, चेचक हो जाता है। ये किसकी वजह से होता है, वायरस की वजह से होता है। और इसमें अगर मैं थोड़ा सा इसके बारे में और बताऊं तो ये क्या हो जाता है, पूरे पूरे शरीर पर हो जाता है। इसकी वजह से जो पेशेंट है उसको फीवर आ सकता है, ठीक है। इसी के साथ में उसके हेडेक, जुकाम और उल्टी आ जाती हैं और कुछ दिन के बाद में ही क्या हो जाते हैं, दाने पूरे शरीर पर फैल जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका इसमें, which of the following does not have cellular organisation, निम्नलिखित में से किसके पास में सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन नहीं होता है। और इसके लिए आपके ऑप्शन है आर्कियोबैक्टीरिया, वायरसेस, पीपीएलओ या रिकेट्स। तो इसमें अगर मैं बात करूं कि किसके पास में आपको सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन नहीं होगा तो उसमें आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट, बी हो जाएगा, क्योंकि सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन नहीं पाया जाता है इसलिए क्या होता है, नॉन लिविंग होता है। क्या होता है, इसीलिए नॉन लिविंग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिर आपका, who receive Nobel prize for the discovery of prions, उसकी खोज के लिए नोबेल प्राइज किसको मिला था। और इसमें आपके ऑप्शन हैं, तो गाइज ये आपको याद रखना है पी फॉर प्रियॉन्स और पी फॉर क्या हो जाता है आपका, प्रोसिनर हो जाता है। और कब मिला था, ये मिला था इनको 1997 में मिला था, ठीक है। प्रियॉन्स की अगर मैं बात करूँ, प्रियॉन्स क्या होते हैं, आपकी इन्फेक्टियस प्रोटीन्स होती हैं, ठीक है। ये क्या होते हैं, आपकी इन्फेक्टियस प्रोटीन्स के पार्टिकल्स होते हैं, ठीक है guys. Next, any temperate bacteriophage existing in latent form inside the bacterial cell is called, ठीक है, कि जो आपका टेम्परेट बैक्टीरियोफेज है, अगर वो लेटेंट फॉर्म में है किसी बैक्टीरिया सेल के अंदर तो वो क्या कहलाता है? ऑप्शन है आपके इसके लिए प्रोफेज, सेकंड है लाइसोजेनिक फ़ेज़, थर्ड है लाइटिक फ़ेज़ और फोर्थ है लैम्डा फ़ेज़। ठीक है, तो इसके लिए मैं आपको सबसे पहले बताना चाहूँगी कि आपका टेम्परेट फ़ेज़ क्या हो जाती है या क्या होती है। तो ये क्या होता है, a bacteriophage that displays lysogenic life cycle, वही क्या कहलाता है, टेम्परेट फ़ेज़ कहलाता है। ठीक है, लाइसोजेनिक का मतलब क्या होता है आपको पता है, रिप्रोडक्शन के लिए क्या होती है, दो फेज रहती है, एक तो क्या लाइसोजेनिक और आपकी एक क्या हो जाती है लाइटिक। लाइसोजेनिक में क्या होगा कि जब बैक्टीरियोफेज एंटर करेगा, ठीक है, जैसे ये क्या है बैक्टीरियोफेज है, इसका क्या है हेरिडिटरी प्रोडक्ट है और ये क्या बैक्टीरिया का प्रोडक्ट है, हेरिडिटरी प्रोडक्ट। तो जब ये वाला हेरिडिटरी प्रोडक्ट इससे आके अटैच हो जाएगा तब यही आपका क्या कहलाता है, टेम्परेट फेज कहलाता है। क्या कहलाता है, टेम्परेट फेज कहलाता है। तो इसमें आपको पूछ रखा है ऑप्शंस आपके जैसे आपको बता दिए गए हैं, तो इसमें आपका आंसर क्या हो जाएगा, प्रोफेज। क्या हो जाएगा, प्रोफेज इसमें आपका आंसर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये अगर मैं बात करूँ इसकी, ये क्या है आपकी टेम्परेट फेज है। क्या है, टेम्परेट फेज है, लेकिन ये जो प्रोसेस है वो क्या है, प्रोफेज। ठीक है, नेक्स्ट है which of the following virus genomes is also called a mini chromosome. ठीक है, कि निम्नलिखित में से कौन सा जीनोम मिनी क्रोमोसोम भी कहलाता है। ऑप्शन है इसके लिए आपके टी एम वी, सेकंड ऑप्शन है आपका एक्स बी फोर्टी, थर्ड है गामा फेज और फोर्थ है क्या एच आई वी. ठीक है, तो मिनी क्रोमोसोम्स की अगर मैं बात करूं सबसे पहले, इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा क्या, एक्स बी फोर्टी। अगर मैं आपको इसके बारे में थोड़ा बताऊं तो एक्स बी फोर्टी क्या है, ये एक तरीके का डी एन ए वायरस है। ठीक है, ये एक तरीके का क्या है, डी एन ए वायरस है जो ट्यूमर कोज करता है किसमें, एनिमल्स में। ठीक है, जो एनिमल्स में ट्यूमर कोज करता है। तो इसमें आपका राइट आंसर क्या आ जाएगा, बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, a virus infecting a bacterium is called. एक विषाणु जो एक जीवाणु को संक्रमित करता है क्या कहलाता है। ऑप्शन है आपके इसमें प्लाज्मिड, बैक्टीरियोफेज, बैक्टीरियल डीएनए या बैक्टीरियल आरएनए। तो जैसे आपको यहाँ पे बताया गया है, ठीक है, एक विषाणु एक वायरस है जो बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करता है, वो आपको क्या कहलाता है गाइस, बैक्टीरियोफेज। क्या कहलाता है, बैक्टीरियोफेज, बैक्टीरिया को खाने वाला। ठीक है, तो बैक्टीरिया का, बैक्टीरिया मतलब बैक्टीरिया और फेज का मतलब क्या होता है, खाना। तो बैक्टीरिया को खाने वाला आपका क्या कहलाता है, जीवाणु भोजी कहलाता है। तो इसमें आपका जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा गाइस, बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, a substance by the host in response to viral infection but protecting it from further viral infection is called. ठीक है, विषाणु संक्रमण के फलस्वरूप आतिथेय में उत्पन्न पदार्थ जो उसे भावी विषाणु संक्रमण से सुरक्षित रखता है वो क्या कहलाता है। ठीक है, तो इसमें आपके ऑप्शन है फाइटोटॉक्सिन, एंटीबॉडी, इंटरफेरोन या हार्मोन। तो इसमें गाइस जो आपका ऑप्शन है वो आपका सी सही हो जाएगा। इसमें क्या हो जाता है कि जब भी कोई सेल इन्फेक्टेड हो जाती है तो उसी से क्या निकलता है, इंटरफेरोन निकलता है और ये क्या काम करता है, जिसके बराबर वाली कोशिकाएं हैं ये उनको इस वायरस से प्रभावित होने से बचाता है। तो इसमें आपका ऑप्शन हो जाएगा guys C right. Next question है आपका, plant viruses that multiply within their insect vectors are called. ऐसे पादप विषाणु जो रोग फैलाने वाले कीट के शरीर में गुणन करते हैं कहलाते हैं। तो इसमें आपके ऑप्शंस है परसिस्टेंट, सेकंड है नॉन परसिस्टेंट, थर्ड है प्रोपेगेटिव और फोर्थ क्या है सर्कुलेटिव। जैसे आपको जैसे नाम से ही पता लग रहा है परसिस्टेंट का मतलब क्या है, जो लंबे समय तक के लिए रहेंगे वो क्या कहलाते हैं? चिर स्थायी। सेकंड क्या है? नॉन परसिस्टेंट, मतलब क्या है? जो कुछ ही समय के लिए रहेंगे। नेक्स्ट क्या है? प्रवर्धनशील, मतलब क्या है? एक तरीके का रिप्रोडक्शन है जिसके थ्रू वो क्या करेंगे? रिप्रोडक्शन करेंगे। और नेक्स्ट क्या है? सर्कुलेटिव। इसमें आपका जो क्वेश्चन है उसी से ही आपका भी आंसर निकल जाएगा कि ऐसे पादप विषाणु जो रोग फैलाने वाले कीट के शरीर में गुणन करते हैं, गुणन का मतलब क्या है? अपने नंबर को बढ़ाते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी राइट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एक तरीके का रिप्रोडक्शन और रिप्रोडक्शन में क्या होता है? ऑर्गेनिज्म अपने नंबर को ही बढ़ाता है। तो इसमें आपका जो राइट ऑप्शन है वो गाइस हो जाएगा क्या? सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉन्टेजियम फ्रीडम पदावली जो है वो किसने प्रस्तावित की थी? ठीक है, तो इसमें आपके ऑप्शन है इवानोव्स्की, सेकंड है बाइजरिक और सी है वाइगमैन और फोर्थ है हेलरी गेल ने। ठीक है, तो इसका गाइस जैसे कि आपको पता ही होगा, इसमें आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा? सेकंड वाला सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा इसमें आपका? बाइजरिक वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the virus responsible for AIDS is an example of. तो जो एड्स है, एड्स क्या है? Acquired immuno deficiency syndrome means उपार्जित प्रतिरक्षा न्यूनता सिंड्रोम। ये किसकी वजह से होता है गाइस? एच I we की वजह से होता है। तो इन्होंने पूछ रखा कि इसके अंदर जो वायरस है वो किस तरीके का होता है, तो adeno virus, mosaic virus, T even virus या रेट्रो वायरस। तो इसमें आपका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? रेट्रो वायरस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, cyanophages from India were discovered for the first time by. Bharat में साइनोफेज की जो खोज की थी वो सर्वप्रथम किसने की थी? ऑप्शन है आपके इसमें एम ओ पी आयंगर, सेकंड है टी वी देसिकाचारी, सेकंड है R N Singh and P L Singh और थर्ड है जी एस वेंकटरमन ने और लास्ट है पी के डे ने। तो इसमें गाइस जो आपका राइट ऑप्शन है वो आपका क्या हो जाएगा? B, means R N Singh एवं पी एल सिंह ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइज आपका, plant virus was first crystallize by. जो पादप विषाणु है उसको सबसे पहले क्रिस्टलीकृत किसने किया था? ऑप्शन है आपके बार्डन ने, सेकंड है आपका पियरी ने, थर्ड है आपका बिजरिंग ने और फोर्थ है आपका स्टैनली ने। तो क्रिस्टलाइज सबसे पहले किसने किया था प्लांट वायरस का? वो किया था स्टैनली ने। किसने? स्टैनली ने। तो ऑप्शन आपका यहाँ पर सही हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, साइनोफेज वर डिस्कवर्ड बाई। जो साइनोफेज है उसकी खोज किसके द्वारा की, की गई? ऑप्शन है आपके सिंडेन, सेकंड है आपका सिफरमैन एंड मोरिस, सी है डाइनर और फोर्थ क्या है आपका नन ऑफ द अबव. तो इसमें गाइस जो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? बी। किसने की थी? सेफरमैन एंड मोरिस ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रेट्रोवायरस का आनुवंशिक पदार्थ होता है। ठीक है, जो रेट्रोवायरस है उसका आनुवंशिक पदार्थ क्या है होता है? ऑप्शन है आपके इसमें double stranded DNA, second option है डबल स्ट्रैंडेड आरएनए, नेक्स्ट है सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए या सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए। तो गाइस रेट्रोवायरस के अगर मैं जेनेटिक मटेरियल की बात करूं तो वो आपका कैसा होता है? सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए। तो इसमें आपका जो राइट ऑप्शन है वो हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the viral capsid is made of. जो वायरस होता है उसका जो कैप्सिड है वो किससे बना होता है? तो इसमें आपके जो ऑप्शन है वो हैं आपके लिपिड्स, सेकेंड है आपका कार्बोहाइड्रेट, थर्ड है आपका प्रोटीन और नेक्स्ट आपका क्या है या फोर्थ आपका क्या है? न्यूक्लिक एसिड। तो जो वायरल कैप्सिड है वो किससे मिलकर बना होता है? केवल प्रोटीन से। और कैप्सिड क्या होता है? तो आपने ये स्ट्रक्चर आपने देखी होगी, काफ़ी फैमिलियर होते हैं इससे। ये किसकी स्ट्रक्चर है?
यस, ये आपकी बैक्टीरियोफेज की स्ट्रक्चर, ठीक है। तो जो ये है ये क्या है, कैप्सिड है, ये पूरे पूरे क्या है, कैप्सिड है। और जो एक है ये क्या है आपका कैप्सोमियर, ये क्या है, कैप्सोमियर। और इस ये आपका जो है वो किससे मिलकर बना होता है, प्रोटीन से, किससे, प्रोटीन से। और कितने एमिनो एसिड से मिलकर बना होता है ये आपका 158 एमिनो एसिड से ये आपका मिलकर बना होता है, ठीक है। क्वेश्चन है बैक्टीरियोफेज में एक एंजाइम पाया जाता है जो कहलाता है, ऑप्शन है आपके इसमें हाइड्रोजनेज, प्रोटीएज, यूरिएज, लाल लाइसोजाइम। तो इसमें गाइस आपका जो ऑप्शन है वो आपका हो जाएगा डी राइट, ठीक है। क्या पाया जाता है इसमें, लाइसोजाइम पाया जाता है। लाइसोजाइम की अगर मैं थोड़ा बात करूँ तो ये क्या होता है आपका, एन एसिटाइल म्यूरेमाइड ग्लाइके हाइड्रोलेज भी कहलाता है, ठीक है। तो इसका क्या है, सेकंड नेम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका helical contractile sheath is found in, ठीक है। जो कुंडलित संकुचनशील आच्छद है वो किसमें पाया जाता है, फंगई में, बैक्टीरिया में, वायरस में या बैक्टीरियोफेज में। तो गाइज ये क्या होता है आपका, आपने ये वाली स्ट्रक्चर भी देखी होगी, इससे भी गाइज काफ़ी फैमिलियर रहते हैं बायो वाले, है ना, इस तरीके की। ये क्या है, यस दिस इज बैक्टीरियोफेज. तो ये आपकी क्या है, ये आपकी टेल्स होती हैं, ठीक है। और ये कैसी है, अगर ये क्या है, कॉन्ट्रैक्टाइल है, मीन्स ये अगर ये संकुचनशील है, ठीक है। तो ये आपका किस में पाया जाता है, ये आपका पाया जाता है बैक्टीरियोफेज में, किसमें, बैक्टीरियोफेज में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका वायरसेस कंटेन, विषाणु में उपस्थित होता है, ऑप्शन है only RNA, only DNA, either DNA और आरएनए, नाइदर डीएनए और नॉर आरएनए। तो इसमें गाइस आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा वो क्या, आइदर डीएनए और आरएनए, ठीक है, या तो डीएनए होगा या फिर आरएनए होगा। तो इसमें आपका राइट ऑप्शन है सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका which one of the following viral strains cause bird flu, कि निम्नलिखित में से कौन से विषाणु के द्वारा बर्ड फ्लू फैलता है। ऑप्शन है आपके H two N two, H five N one, H three N two और एच वन एन वन। तो इसमें अगर मैं सबसे पहले आपको बताऊं कि एच फोर क्या होता है आपका, एच फोर आपका होता है गाइज हीमोग्लूटिन, एच फोर क्या होता है, हीमोग्लूटिनिन होता है। एन फोर क्या होता है आपका, न्यूरोमिनिडेज, ठीक है, एन फोर क्या होता है आपका, न्यूरोमिनिडेज। और इन्हीं के बेसिस पर, ठीक है, ये आपके कई टाइप्स का बताया गया है। तो इसमें आपको जो राइट ऑप्शन है वो क्या है आपका, एच फाइव एन वन। क्या है, एच फाइव एन वन, क्योंकि किसमें हो रहा है, बर्ड में हो रहा है, इसलिए इसको हम एवियन इन्फ्लुएंजा टाइप ए के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका इसमें H I V virus is a, ठीक है, तो एच आई वी वायरस कैसा होता है आपका, रेट्रोवायरस, सही बात है, ये हमने अभी देखा था, है ना। और रेट्रोवायरस में भी कैसा, सिंगल स्ट्रैंडेड आर एन ए, ठीक है, तो ए आपका आ रहा है ए बी सी में। नेक्स्ट है आपका आर एन ए, सही बात है भाई, सिंगल स्ट्रैंडेड आर एन ए होता है। तो ए और बी देखिएगा इस किसमें, फर्स्ट और थर्ड में, ठीक है। सी की अगर मैं बात करूँ डीएनए वायरस, नो, ये क्या होता है, ये आपका आरएनए वायरस होता है। तो सी वाला आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर, गलत हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ए वाला गलत है और यहाँ पे आपका फिर क्या बचा, ओनली सी। तो इसमें जो राइट आंसर है वो क्या है, ए बी एंड डी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, और गाइस यहाँ पे अगर मैं H T L V three की अगर मैं बात करूँ तो ये आपका क्या होता है, human T cell lymphocyte virus type three, ठीक है। तो ये क्या है, ये इसकी फुल फॉर्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the smallest disease causing agent present in higher plants only are, ठीक है, तो इसमें आपके ऑप्शन है मोलिक्यूट, वायरॉइड, वायरस और प्रियोन। तो इसमें गाइस जो आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा वो क्या है आपका इसमें मोलिक्यूट। क्या कहते हैं, क्या कहते हैं हम उसको? मोलिक्यूट कहते हैं। ठीक है, उसकी वजह से क्या होता है, जो ग्रोथ और डेवलपमेंट है प्लांट का वो इसमें अफेक्ट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, plant viruses was first isolated in crystalline form and regarded as nucleoprotein. ठीक है, तो इसमें आपके ऑप्शन है क्या guys, Ivanovsky, Stanley, Pasteur and Miller. तो इसमें जैसे आपको पता है क्रिस्टलाइज सबसे पहले किसने किया था, प्लांट वायरस को स्टैनली ने किया था। और अगर आप देख पा रहे हो तो ये क्वेश्चन आपका तीसरी बार आया, आया है, है ना। फॉर्म थोड़ा बदल जाती है लेकिन ऑप्शंस क्या है, सेम है, है ना। बात एक ही पूछ रखी है लेकिन थोड़ा अलग अलग करके चेंज कर करके पूछ रखी है। तो इसमें आपका क्या हो जाएगा, स्टैनली। ठीक है, right option is Stanley. Next आपका क्वेश्चन है, जो सिंगल स्ट्रैंड डीएनए वो किस में पाया जाता है? ऑप्शन है आपके reovirus, E coli, five one seventy four virus and lambda phage. तो इसमें जो आपका राइट ऑप्शन है गाइज वो आपका क्या हो जाएगा, सी। ठीक है, इसमें आपको क्या पाया जाता है, सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए पाया जाता है। और ये आपका गाइज काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, a plasmid which becomes integrated into host chromosome and replicate simultaneously is called, है ना। ये मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था। तो ऑप्शन है आपके मीजोसोम, एपिसोम, सेंट्रोसोम और पॉलीसोम। तो इसमें गाइस आपका जो राइट ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा, बी, है ना। ये आपको मैंने बताया था कि जब बैक्टीरियोफेज का जेनेटिक मटेरियल एंटर करता है और वो बैक्टीरिया के जेनेटिक मटेरियल के साथ में फिक्स होकर तभी ये अगर अपना डिवाइडेशन करता है तभी ये क्या कहलाता है, एपिसोम। और जो ये प्रोसेस है वो आपको किस में आ जाएगा, लाइसोजेनिक में। तो इसमें आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी, एपिसोम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रियोन्स क्या है? ऑप्शन है आपके इसमें संक्रामक प्रोटीन, संक्रामक डीएनए, संक्रामक आरएनए और संक्रामक जेड डीएनए। तो गाइस क्वेश्चन हमने स्टार्टिंग में ही देखा था, जो प्रियोन्स है आपके वो क्या आपके इन्फेक्शियस प्रोटीन्स है, मीन्स ये क्या है, संक्रामक प्रोटीन है। और खोज इसकी किसने की थी, प्रूसिनर ने की थी। किसने, प्रूसिनर ने इसकी खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, T four bacteriophage can be grown. अच्छा गाइस यहाँ पे टी मीन्स क्या है, टी मीन्स आपके क्या है, टैडपोल शेप, है ना। टैडपोल शेप का होता है बैक्टीरियोफेज, इसलिए बैक्टीरियोफेज को टी से भी डिनोट करते हैं। तो इसका विकास किया जा सकता है। ऑप्शन है आपके बृहदांत्र में पनपने वाले जीवाणु कोलाई में, सेकंड कृत्रिम उपचार वाले माध्यम में, और सी बोथ ऑफ these, और नेक्स्ट क्या है, नन ऑफ these. तो इसमें जो आपका राइट ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा आपका सी। तो इसमें आपका राइट ऑप्शन क्या है, सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्यूमर प्रेरक जीन के निष्कासन के पश्चात जीवाणु का टी फोर प्लाज्मिड कहलाता है। और इसके लिए जो आपके ऑप्शन है वह हैं Z D N A, R D N A, B D N A and T D N A. तो इसमें आपका क्या होता है, जैसे आपके कुछ बैक्टीरिया होते हैं एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेंसिस, है ना, उसमें क्या होता है आपका टी फोर प्लाज्मिड पाया जाता है। इसमें आपके दो पार्ट होते हैं, एक तो क्या ट्यूमर इंड्यूस्ड वाला पार्ट जो क्या करता है ट्यूमर को इंड्यूस करता है, है ना, उसको उत्प्रेरित करता है, और एक क्या है टी डी एन ए, और एक क्या है टी डी एन ए, ठीक है। तो ट्यूमर प्रेरक जीन के निष्कासन, अगर हम यहाँ से क्या हटा दें, टी आई वाले भाग को हटा दें, तब आपका क्या बचता है, केवल टी डी एन ए, है ना। तो इसमें आपका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी।
क्या हो जाएगा गाइस? डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है पीपीएलओ इज इन। सबसे पहले अगर मैं बात करूँ पीपीएलओ की तो इसको माइकोप्लाज्मा के नाम से भी जाना जाता है और इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? प्लीरो न्यूमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म, है ना। और इसको जोकर के नाम से भी जाना जाता है, पादप जगत के जोकर के नाम से भी जाना जाता है। क्यों? क्योंकि ये अपनी शेप जो है वो चेंज कर सकता है। तो इसमें आपके ऑप्शन है eukaryotic cell, prokaryotic cell, nerve cell या प्लांट सेल। तो पीपीएलओ की अगर मैं बात करूँ तो ये आपका क्या होती है? प्रोकैरियोटिक सेल होती है गाइस। कैसी होती है? प्रोकैरियोटिक सेल। तो इसमें आपका जो ऑप्शन है वो आपका बी वाला राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका इसमें viral replication within cells inhibited by, तो कोशिका में विषाणु के द्विगुणन को रोकता है। तो ऑप्शन है आपके इसमें I L four, I L one, I F N alpha and T N F alpha. तो ये आपके इसमें क्या है? ऑप्शन है। अगर मैं यहाँ पर इनके बारे में थोड़ा बताऊँ आपको तो इसमें आपका क्या है, आपने इंटरफेरॉन का नाम सुना है। अभी ये क्वेश्चन आया था कि जब भी कोई सेल इन्फेक्टेड होगी तो वो क्या निकालेगी? इंटरफेरॉन निकालेगी, है ना। क्या निकालेगी? इंटरफेरॉन निकालेगी। तो इसमें आपका क्या जाएगा? I F N alpha, I F N gamma, I F N beta, है ना, अल्फा बीटा गामा और इसी के साथ में I C four, I L one, है ना। ये क्या है? कुछ साइटोकाइंस है जो किसके द्वारा निकलते हैं? जो टी सेल के द्वारा स्रावित होते हैं, है ना। तो इसमें आपका जो राइट ऑप्शन है वो आपका क्या हो जाएगा? C, I F N alpha, ठीक है, अल्फा बीटा गामा और इसी के साथ में आई सी फोर और I L one. तो इसमें आपका राइट ऑप्शन क्या है? सी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वालिफिस फाइव वन सेवेंटी फोर में होता है। तो इसमें आपको बताना है इसमें से कौन सा जेनेटिक मटेरियल है इसमें, और ऑप्शन है इसके लिए आपके double stranded R N A, second है सिंगल स्ट्रैंडेड आर एन ए और थर्ड है डबल स्ट्रैंडेड डी एन ए और नेक्स्ट आपका लास्ट ऑप्शन क्या है? सिंगल स्ट्रैंडेड डी एन ए। तो इसमें आपका जो ये क्वेश्चन है इसमें आपका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा guys? D, mean single stranded DNA इसमें आपका प्रेजेंट होता है। और ये क्वेश्चन आपका कई बार आया हुआ है, ये क्वेश्चन आपका भी पहले भी आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका इसमें outside of living cell the virus particle is called. जीवित रहने वाली कोशिका के बाहर जो वायरस के कण हैं वो क्या कहलाते हैं? ऑप्शन है आपके विरियन, सेकंड है कैप्सिड, नेक्स्ट आपका है अनिवार्य परजीवी या ओब्लिगेट पैरासाइट और फोर्थ क्या है? नन ऑफ दीज, इनमें से कोई भी नहीं। तो जैसे क्या है, कोई आपकी सेल है, ये क्या है? लिविंग सेल है, इसके बाहर अगर कोई वायरस का पार्टिकल है वो आपका गाइस क्या कहलाता है? विरियन। तो ये जो पार्टिकल है वो क्या कहलाता है? विरियन कहलाता है। मीन्स क्या है, जब ये सेल से बाहर है वायरस का पार्टिकल, ठीक है, तो वो क्या कहलाता है? विरियन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हाइड्रोफोबिया इज कॉज बाई. तो जो हाइड्रोफोबिया है वो किससे होता है? ऑप्शन है आपके बैक्टीरिया से, सेकंड है वायरस, थर्ड है फंगस और डी क्या है गाइस? प्रोटोजोआ। जिसकी अगर मैं बात करूँ तो जो हाइड्रोफोबिया, हाइड्रो मीन्स क्या होता है? वाटर, और फोबिया मीन्स क्या है? डर, है ना। तो इसमें क्या होता है? पानी से डर लगने लगता है। तो इसके लिए जो राइट ऑप्शन है वो आपका गाइस क्या हो जाएगा? Right option is B, means virus. और कौन से वायरस से होता है ये? रेबीज़ वायरस से होता है। किससे? रेबीज़ वायरस, जो किसमें पाया जाता है? जो डॉग होती है उसकी सलीवा में पाया जाता है। किसमें? सलीवा में वो पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका which of one of the following is neither a prokaryote nor in eukaryote. की निम्नलिखित में से कौन सा ना तो प्रोकैरियोट है और ना ही यूकैरियोट है। और इसके लिए आपके ऑप्शन है नॉन स्टॉक, सेक्रोमाइसिस सेरिवेसी, क्लेमाइडोमोनास और टीएमवी। तो इसमें आपको जो राइट ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा? टोबैको मोज़ेक वायरस, है ना। तो वायरस जो है वो ना तो प्रोकैरियोट होते हैं और ना ही वो यूकैरियोट होते हैं। तो right option is D. Next question है इसमें आपका, an antivirus substance which prevents the synthesis of virus in the cell is known as. एक एंटीवायरल पदार्थ जो कोशिका में विषाणुओं के संश्लेषण को रोकता है वो किस नाम से जाना जाता है? तो इसमें आपके ऑप्शन हैं यहाँ पर ट्रांसफेरोन, एंटीबॉडी, इंसुलिन या इंटरफेरोन। तो ये हमने भी पढ़ा था, वो क्या कहलाता है आपका? इंटरफेरोन कहलाता है। क्या कहलाता है? इंटरफेरोन कहलाता है। और इसकी खोज किसने की थी? वो की थी गाइस आइसेक्स और लिंडनमान ने की। कब की थी? 1957 में की थी। और गाइस यही क्या है आज की प्रैक्टिस सेट में आपके कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का सिलेक्शन है। और ये जो क्वेश्चंस आपके वो आपके काफ़ी trusted books से लिए गए हैं जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होती है। इसी उम्मीद के साथ में कि ये क्वेश्चंस आपके लिए काफ़ी अच्छे रहे होंगे और आपको ये करते हुए काफ़ी अच्छा भी लगा होगा। तो मिलते हैं गाइस हम अपने अगले वीडियो में जल्द ही। धन्यवाद।